Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सुहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। यस्टरडे मैंने आपको जो एनालिसिस दिया था उसी एनालिसिस के टारगेट और लेवल nifty के मैंने आपको दिए हैं। देखिए, कल मैं जो वीडियो एनालिसिस करके अपलोड किया था nifty, nifty के, देखिए Nifty 50 थर्ड मार्च 2022 17,500 का लेवल 130 पे दिया था। शॉर्ट टर्म ट्रेड दिया था इंट्राडे के लिए 142 एंड 154 टारगेट एंड 138 पे सेव ट्रेड बुक प्रॉफिट हो गया। उसके बाद 142 शॉर्ट टर्म टारगेट अचीव हो चुका। उसके बाद हमारा प्रोफेशनल का सेव ट्रेड 150 प्रॉफिट बुक हो चुका। 154 फाइनल टारगेट भी हमारे अचीव हो चुके। उसके बाद जो मैं टेक्निकल एनालिसिस के क्लासेस लेता हूं उसका अपडेट दे दिया और उसके बाद ना मैं कोई कॉल ऑप्शन दिया ना कोई पुट ऑप्शन दिया, और जो भी मुझे प्रॉफिट का स्क्रीनशॉट भी जाए वो मैंने अपलोड कर दिया। बस वो कैसे किया था मैं यस्टरडे जो एनालिसिस किया था उसी के बेसिस पे मैंने nifty और Bank Nifty के कॉल दिए और Bank Nifty का मैं आगे चल के वीडियो में रिवील कर दूंगा। अभी यस्टरडे हम लोगों ने बात किया था पहला breakdown level, second breakdown level. अगर ब्रेकडाउन लेवल के नीचे कैंडल ओपन कर रहा है तो स्टॉक नीचे ही, सॉरी इंडेक्स नीचे ही जाएगा और अपना प्रीवियस ब्रेकआउट लेवल जो है उस प्रीवियस ब्रेकआउट लेवल से प्रॉपर बाय बैक करेगा, यानी मार्केट पुल बैक करेगा। और आज मार्केट वैसे ही पुल बैक दिया और उसी तरीके से मैंने टारगेट दिया और टारगेट अचीव हो गया। और सेकंड हाफ में कुछ मीटिंग्स थी मेरी अपने क्लाइंट्स के साथ, जो मैं पोर्टफोलियो बनाता हूं तो मैं उनके साथ लग गया। उसके बाद मैंने ग्रुप को देखा नहीं, ये मैं अपॉलोजी चाहता हूँ। एंड अभी यहाँ जहां से मार्केट ने पुल बैक किया वहां हमारे टारगेट अचीव हो चुके हैं। टारगेट अचीव होते समय अभी एक पोजीशन फिर से दिया है हमारा Nifty 50, वो पोजीशन है दोस्तों सत्रह एक सौ तीस, सेवनटीन वन थर्टी। सेकेंड इसने प्रॉपर ब्रेकडाउन लेवल दिया seventeen two sixty. Final breakdown इसने लेवल दिया सेवनटीन थ्री फोर्टी। ठीक है, अभी मैं अपने पूरे लेवल्स प्रीवियस के हटा देता हूं। अभी हटा देके कैंडल चार्ट एनालिसिस अभी हम लोग कर रहे हैं। तो यहाँ लेवल क्या है, सेवनटीन थ्री फोर्टी डाल लेंगे, सेवनटीन टू फिफ्टी इधर है, यहाँ पे क्या है सेवनटीन वन थर्टी। ठीक है, अभी यहाँ पे पोजीशन न्यूट्रल है, पोजीशन न्यूट्रल है तो अब अगर हम लोग एमएसीडी देख रहे हैं माइनस लेवल पे रेड सॉलिड कैंडल फॉर्मेशन है, इसका मतलब ये है अंडर आरएसआई 4260 कंसोलिडेशन, इधर हमारा प्रीमियम घटाया जा रहा है Nifty 50 का। तो हम लोग कल अगर फेयर मार्केट में ट्रेड भी करें, 24 फरवरी की एक्सपायरी में ट्रेड करना एक तरीके से बेवकूफी होगा। तो मैं कंप्लीटली सजेस्ट करूंगा थर्ड मार्च की एक्सपायरी पे ट्रेड करिए।
क्यों बताता हूँ, क्योंकि मेजर पुल बैक जो है 17130 से कल होने वाला है। अगर ये उससे पहले ट्रेंड अपर ट्रेंड करे तो 17250 का लेवल टच करके ऊपर कैंडल फॉर्मेशन दे रहा है तो 100% 17340 का लेवल ये टच करेगा ही करेगा, करेगा ही करेगा। अगर ये ट्रेंड रिवर्सल करके ऊपर जाना चाहता है, इसका मतलब ये है कि पहले हमें ट्रेंड रिवर्सल होगा, उसके बाद हमें कॉल ऑप्शन की अपॉर्चुनिटी मिलेगी। एक्सपायरी नजदीक है 24 का, इसका मतलब है कि प्रीमियम घटेगा। तो मैं कंप्लीटली सजेस्ट कर रहा हूँ थर्ड मार्च पे काम करेंगे। आज जो मैंने एनालिसिस किया है लेवल्स का, जो अपर ट्रेंड 17340, 17250, डाउन ट्रेंड 17130, इसके बेसिस पे ही कल ग्रुप में मैं कॉल दूंगा या पुट दूंगा। आप स्टे ट्यून्ड रहिए ग्रुप को, आपको समझ में आ जाएगा ग्रुप कैसे चलता है।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
यस्टरडे के Bank Nifty के वीडियो में जो मैंने आपको एनालिसिस दिया, जैसे मैंने आपको बोला था दोस्तों, पुट है और कॉल है। पुट का लेवल तभी बनेगा जब 37250 ब्रेक करके लेवल नीचे बनाएगा। जो कल के वीडियो में बोला था वही रिपीट कर रहा हूँ। अगर वैसे देखने को नहीं मिला तो हमारा पहला proper breakout level, breakdown level ये है, एंड प्रीवियस ब्रेकआउट लेवल जो है वो हमारा यहाँ पे बना बैठा है। यहाँ लेवल ब्रेक करके, यहाँ लेवल ब्रेक करके कैंडल फॉर्मेशन नीचे करनी है। अगर ऊपर क्लोज कर रहा है इसका मतलब ऊपर ही जाएगा, अगर नीचे क्लोज कर रहा है इसका मतलब नीचे ही जाएगा। कंप्लीटली बता दिया और वादा किया था इसी एनालिसिस पे मैं आप लोगों को एंट्री दूंगा और मैं आपको एंट्री भी सुबह लाइव मार्केट में दे दिया। अब मैं सुबह की बात करता हूँ, यहाँ पे दिया था दोस्तों, कहाँ गया, यहाँ पे दिया था। Bank Nifty का 38500 कॉल ऑप्शन थर्ड मार्च का दिया था 290 पे, शॉर्ट टर्म टारगेट 315, प्रोफेशनल 330। उससे पहले मैं जो आपको लेवल्स दिया था Bank Nifty का 39,000 सी टेंथ मार्च, ये 10 मार्च का है, वो 3 मार्च का है, ये 39,000 है, वो 38,500 है। इसमें क्या बोला था, 340 का और 365 का टारगेट लेके चलिए, और इमीडिएट 360 का टारगेट अचीव हो चुके हैं। उसके बाद 355 भी, 365 भी अचीव हो चुके हैं। अब ये 38500 का सी मैं इसके बेसिस पे दिया था और सुबह मॉर्निंग ही मैंने आपको अपडेट कर दिया। दोस्तों पैटर्न बाइंग का पैटर्न बन रहा है, जिधर आप लोगों को पहला ब्रेकडाउन लेवल ऊपर के लेवल है, जिधर पोजीशन आप लोगों को बाइंग बनेगी। सेम पैटर्न बताया, पैटर्न बताया, अब आप देख सकते हो पैटर्न का ऊपर लेवल बन गया। यहाँ पे देखो टारगेट अचीव हो गया। अभी 38500 का लेवल जो है, 38500 का CV, first target and second target दो भी अचीव हो चुके हैं। उसके बाद मैंने क्या किया, आपको कल Nifty 50 का वीडियो भी था Bank Nifty से पहले, वो Nifty 50 में मैंने क्या दिया आप लोगों को, आज के ग्रुप में क्या दिया Nifty 50 में 17500 सीई ले लो, बाई एट 130, टारगेट 144, 150, 142, 154। यहाँ पे हमारा सेफ ट्रेडर बुक प्रॉफिट हो गया। उसके बाद पहला टारगेट 142 अचीव हुआ, देख सकते हो। उसके बाद हमारा सेकंड टारगेट भी अचीव हो गया 154। उसके बाद मैं जो टेक्निकल एनालिसिस देता हूँ उसका अपडेट दे दिया और उसके बाद मैंने कुछ अपडेट नहीं दिया और मैं वेट कर रहा था कल के पोजीशन के लिए जो मुझे देखने को मिला। अभी Bank Nifty में जैसे हम लोगों ने यस्टरडे वीडियो में एनालिसिस किया वैसे ही टारगेट अचीव हो चुका। आज जो एनालिसिस कर रहे हैं वही लेवल्स, वही एनालिसिस मैं आपको कल के ग्रुप में भी दूंगा, कोई फर्क नहीं है। हर बार जो करता हूँ इस बार भी वही करूंगा दोस्तों। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसमें प्रॉपर ब्रेकआउट लेवल जो हमें देखने को मिला वो प्रॉपर ब्रेकआउट देखने को मिला 37300 पे, ठीक है, जल्दी खत्म कर देंगे हम लोग। प्रॉपर ब्रेकडाउन लेवल देखने को मिला 37700। अभी कल का जो भी क्राइटेरिया यानी मिड रेंज का चलने वाला है वो इन दोनों के बीच ही चलने वाला है। पर कर अगर लेवल ब्रेक कर रहा है 37700 का तो समझ जाइए मार्केट पोजीशन अपर ट्रेंड ही रहेगा। क्यों अपर ट्रेंड रहेगा? क्योंकि यहाँ पे प्लस लेवल पे जो लूज कैंडल फॉर्मेशन है ये सेलिंग के बाद बाइंग शो कर रहा है, तो ये नीचे जाने के बाद पोजीशन अपर ट्रेंड करेगा। नीचे जा रहा है इसका मतलब ये नहीं है कि ये टोटली ये लेवल को ब्रेक करेगा, ब्रेक नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि RSI in between mid range sustain कर रहा है, in between mid range sustain कर रहा है, इसका मतलब ये है अपॉर्चुनिटी बाइंग की दे रहा है, पर सेलिंग देते हुए बायर को पैनिक करेगा। जैसे बायर एग्जिट करेगा जो उन्हें होना है तो वही ये लोग गेम खेलेंगे। एंड मैं स्ट्रिक्टली वार्न कर रहा हूँ, 24 फरवरी की एक्सपायरी में कोई भी काम नहीं करेंगे, सभी लोग 3 मार्च की एक्सपायरी पे ही काम करेंगे दोस्तों। और कल का पोजीशन सिंपल है, अगर 38700 ब्रेक कर गया तो कॉल ही होगा, ये गारंटी है, लिख के दे लो। अगर ये लेवल ब्रेक कर रहा है 37600 की and candle formation down trend में बना रहा है, स्लाइड फॉलिंग नाइफ कर रहा है, इसका मतलब ये है पोजीशन नीचे बनेगा। एंड कल के पोजीशन के लिए वेट करिए, चाहे वो कॉल हो चाहे वो पुट हो, मैं ही अपडेट दूंगा।